स्टूडेंट बच्चों, आज की वर्चुअल क्लास में आपको Hindi Gyan Sagar पाठ पंद्रह, अन्नदाता कृषक पढ़ाने जा रही हूँ। इसके कवि पूरन चंद कांडपाल जी हैं। कवि ने इसमें किसान की महत्ता का वर्णन करते हुए कहा है कि किसान बहुत परिश्रमी होता है। पौ फटते ही जो मचाए बिहग डाल पर शोर, शीतल मंद बयार जगाती चल उठ हो गई भोर। पौ फटते ही का मतलब है बड़े सवेरे। बड़े सवेरे ज्यों ही पक्षी, बिहग यानी पक्षी डाल पर शोर मचाने लगते हैं, तब शीतल यानी ठंडी हवा लोगों को जगाती है और कहती है, उठो, अब सुबह हो गई है, अपना कार्य करो। अर्थात हवा किसान को जगाते हुए कहती है कि हे किसान, उठो और तुम अपने कर्म क्षेत्र यानी खेतों में चलो। कांधे रख हल चल पड़ा वह, वृषभ सखा संग ले अपने, जा पहुँचा निज कर्म क्षेत्र में प्रातः लालिमा से पहले। किसान जो है सुबह सूर्य की लालिमा से पहले यानी बड़े सवेरे अपने कंधे पर हल रखकर अपने साथी, सखा मीन साथी, बैलों को साथ लेकर के अपने कर्म क्षेत्र यानी खेतों में पहुँच जाता है। ये देखिए किसान कंधे पर हल रख करके अपने साथी बैलों को लेकर के खेत में पहुँच जाता है। परिश्रम मेरा दीन धर्म है, मंदिर है मेरे खलिहान, पूजा वंदना खेत है मेरी, माटी में पाऊँ भगवान। अब यहाँ पर कवि किसान के माध्यम से कहता है कि परिश्रम मेरा धर्म है और जो खलिहान है वो मेरे लिए मंदिर है, यानी खलिहान मेरा मंदिर है और मैं पूजा वंदना उन खेतों की मैं पूजा और अर्चना करता हूँ और खेत की मिट्टी में ही, माटी मीन्स मिट्टी में, मैं भगवान के दर्शन पाता हूँ यानी करता हूँ। कर्म भूमि के यज्ञ में संग है सुत बित बनिता और परिवार, अन्न की वाली का दर्शन कर पा जाता मैं स्वर्ग का द्वार। कर्म भूमि यानी खेती करने में, कर्म भूमि जो खेती वो करता है उसके संग में उसका साथ देने वाले सुत यानी बेटा, बित मीन्स धन संपत्ति और बनिता मीन्स स्त्री, यानी उसका बेटा, उसका पैसा यानी धन संपत्ति और पत्नी और उसका परिवार उसका साथ देते हैं।
अन्न की बाली का दर्शन कर, ये देखो अन्न की बालियां जब वो देख लेता है, यानी फसल जब तैयार हो जाती है तो वह किसान स्वर्ग का द्वार प्राप्त कर लेता है, यानी उसको सुख की अनुभूति होती है, उसे बहुत सुख प्राप्त होता है। मानवता का तू है मसीहा, सबकी भूख मिटाता है, अवतारी तू इस मही पर परमेश्वर अन्नदाता है। मानवता का तू मा, मालिक है, स्वामी है, यानी मनुष्यता तुम्हारे अंदर भरी हुई है। तू तुम्हारे अंदर सर्वोत्तम गुण जो है वो मानवता का है, इसलिए तुझे मानवता का मसीहा कहा गया है। क्योंकि तू खेतों में फसल की पैदावार करके यानी अन्न उगा करके सारे संसार के प्राणियों की भूख मिटाता है, यानी भूख शांत करता है। अवतारी तू इस मही पर, मही यानी धरती पर, यानी किसान ने इस धरती पर ईश्वर के रूप में जन्म लिया हुआ है। अन्न देने वाले ईश्वर के रूप में किसान ने इस धरती पर जन्म लिया है। तो किसान श्रेष्ठ और महान है जो दूसरों के लिए निरंतर कार्य करता रहता है, दूसरों को जीवन देता है। आगे की कविता मैं आपको नेक्स्ट क्लास में यानी नेक्स्ट वर्चुअल क्लास जब लूंगी तब पढ़ाऊंगी। धन्यवाद।